नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो हमारे REET के जो स्टूडेंट हैं, REET लेवल सेकंड, ठीक है, या फिर लेवल फर्स्ट, कोई भी हो सकते हैं। अब देखो, आपके पास या तो भाषा फर्स्ट होगी या भाषा सेकंड होगी, ठीक है दोस्तों। यदि आपके पास भाषा सेकंड है संस्कृत की, तो वहाँ पे आपको एक अलंकार और छंद का टॉपिक भी चलेगा आपके, और समय ज्ञान का टॉपिक भी उसमें है। ऐसे आप एक बार आ, उसको देख लेना अपने सिलेबस को। तो जिनकी मतलब भाषा के अंदर अलंकार है उनके लिए ये उपयोगी रहेगा, तो उनको ये पूरा वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि अलंकार में कैसे सवाल बनेंगे यही नहीं पता होगा बहुत सारों को, तो, तो आपको मतलब किस तरह से तैयारी आपको करनी होगी ये भी पता चलना चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको इसमें तीस प्रश्न बताने वाला हूँ और तीस प्रश्न बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। इन तीस प्रश्नों को व्याख्या सहित बताऊंगा कैसे प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं। चलिए प्रश्न स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखते हैं, अभ्यास प्रश्न। हाँ, नंबर एक प्रश्न है हमारा, प्रश्न को पढ़ते हैं और समझते हैं। काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते केन उक्तम। इस तरह का हमारा प्रश्न बन सकता है। ये कह रहे हैं कि काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, ये जो एक परिभाषा दी गई है अलंकार के विषय में, ठीक है, तो ये किसके द्वारा ऐसा कहा गया है? केन उक्तम, किसने कहा है ऐसा? मम्मटेन, भासेन, भामहेन या दंडिना। ये पंक्ति किसके द्वारा कही गई है? इस पंक्ति का अर्थ बता देता हूं दोस्तों। इस पंक्ति का अर्थ होता है कि काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले धर्म ही अलंकार कहलाते हैं। काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले धर्म या हम कह सकते हैं शब्द या अर्थ जो है उसी को अलंकार कहते हैं। ऐसा किसने कहा? तो चलिए मैं आपको आंसर बता देता हूं। ऐसा कहा है दोस्तों दंडी ने। किसने कहा है? दंडी ने। आंसर हो जाएगा दे, यानी कि दंडिना इसका राइट आंसर हो जाएगा। काव्यादर्शकार आचार्य दंडी ने ऐसा कहा है, ये उनके द्वारा कही गई परिभाषा है, ये आपको ध्यान रखनी होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न, तो एक तो इस तरह के सवाल बन सकते हैं। दूसरा सवाल है हमारा, देखिए यहां पर खाली स्थान दे दिया उन्होंने और आगे लिखा हुआ ये, ये अंग द्वारेण जातुचित हारादि बदलंकारा हस्ते अनुप्रासोपमादयः। देखिए यहां पर भी आपको ये पूछा जा रहा है कि भाई यहां जो खाली स्थान आपको दिख रहा है, इस खाली स्थान में क्या आएगा।
ये भी एक प्रकार से परिभाषा ही है। ये जो आपने अभी पढ़ा है, ये अंगद्वारेण जातुचित हारादि बदलंकारास्ते अनुप्रासोपमादयः, ये जो कहा है, ये कहा है दोस्तों मम्मट के द्वारा, ये मम्मट के द्वारा कहा गया है ऐसा। अब इसका अर्थ क्या है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन यह खाली स्थान में क्या आएगा वो आपको पहले मैं बताता हूं। ऑप्शन है उपकुर्वन्ति तम संतम सौंदर्यम अलंकार है, काव्य शोभा या कोपी न, यानी कोई भी नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि पहले नंबर पे लिखा हुआ है उपकुर्वन्ति तम संतम ये अंगद्वारेण जातु चेत हारादि बदलंकारास्ते अनुप्रासोपमादयः। इसका मतलब है दोस्तों कि जो पूर्व से विद्यमान रस को कभी-कभी शब्दार्थ रूप में काव्य अंगों द्वारा जो उपकृत करते हैं, उपकृत करते हैं, वे ही अनुप्रास, उपमा आदि अलंकार कंटक, कुंडल, हार आदि की तरह होते हैं, अर्थात कुंडल, हार आदि के समान होते हैं, ऐसा इसका मतलब है। ठीक है, तो ये किसने कहा है दोस्तों? ये कहा है मम्मट ने। तो यहां आ जाएगा उपकुर्वन्ति तम संतम। ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना होगा। तो इस तरह का भी सवाल बन सकता है, इससे आपको पता चलेगा। मैं 30 प्रकार के प्रश्न बताऊंगा तो उससे आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि इस तरह के प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर 3, शब्दालंकार कह नास्ति। शब्दालंकार कौन सा नहीं है? जो यहां पर नाम दिए जा रहे हैं उनमें से आपको ये बताना है कि कौन सा अलंकार शब्दालंकार नहीं है। ऑप्शन देखते हैं, अनुप्रास है, यमकम, वक्रोक्ति ही, उपमा। बताओ फटाफट, तीसरा सवाल है, क्या आंसर होगा? सवाल को समझ गए होंगे आप, क्या आपसे पूछा जा रहा है। सवाल है कि शब्दालंकार क्या नास्ति, शब्दालंकार कौन सा नहीं है। पहले तो आपको ये बता दें कि भाई शब्दालंकार होता क्या है। देखो मित्रों, शब्दालंकार और एक होता है अर्थालंकार और एक होता है उभयालंकार। वैसे हमारे जो अलंकार हैं वो तीन प्रकार के कहे गए हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। शब्दालंकार का मतलब होता है जब किसी काव्य में प्रयुक्त अलंकारिक शब्द के स्थान पर उसका अन्य कोई पर्यायवाची शब्द रख दिया जाता है एवं उससे वह अलंकार नष्ट हो जाता है, तब वहां शब्दालंकार माना जाता है। मतलब सीधा सीधा ये है दोस्तों कि जब किसी शब्द विशेष के कारण ही काव्य में अलंकार रहता है, काव्य के अंदर एक चमत्कार उत्पन्न होता है, काव्य की एक शोभावर्धन होता है, तो उससे हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर अलंकार है।
समझ गए बात को? यानी कि जहां पर शब्द के माध्यम से एक चमत्कार उत्पन्न हो और जहां अर्थ के माध्यम से उत्पन्न हो वो अर्थालंकार होता है। जहां दोनों का मिश्रण होता है उसे उभयालंकार कहते हैं। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन में उपमा। उपमा जो अलंकार है आपका, ये शब्द अलंकार नहीं है, ये अर्थालंकार है दोस्तों। कौन सा है? अर्थालंकार। जहां पर अर्थ में चमत्कार बना रहता है, अर्थ में चमत्कार रहता है, जैसे कि उपमा है, रूपक है, उत्प्रेक्षा है, ये सब के सब आपके अर्थालंकार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अर्थालंकार। शब्दालंकार जैसे कि अनुप्रास, यमक, इस तरह के जो अलंकार होते हैं ये हमारे शब्द अलंकार होते हैं। तो आंसर समझ में आ गया होगा। अगला सवाल देखते हैं चार नंबर। अर्थालंकार है कह नास कह अस्ति। ठीक है, नास्ति और अस्ति में बहुत बड़ा डिफरेंस है, तो इसको थोड़ा सा पढ़ने में जल्दीबाजी नहीं करें। अर्थालंकार है कह अस्ति, यानी कह रहे हैं कि अर्थालंकार कौन है, कौन सा अलंकार यहां अर्थालंकार है? उपमा, रूपकम, उत्प्रेक्षा या फिर सर्वे। बताओ चार नंबर प्रश्न का आंसर फटाफट बताइए आप। तो चलिए मैं आपको आंसर बता देता हूं, आप भी सोच लेना अपने मन में और लास्ट में बताना कि तीस में से कितने आपके सही हो रहे थे ईमानदारी से। तो इसका राइट आंसर है सर्वे, यानी कि उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, ये तीनों के तीनों अर्थालंकार हैं। कौन से हैं? अर्थालंकार। आगे चलिए, क्या है अलंकार है उभयालंकार है अस्ति। कौन सा अलंकार उभयालंकार है? जहां पर शब्द और अर्थ दोनों का गुण यहां पर मिश्रित होता है, ऐसा अलंकार कौन सा है? उपमा, श्लेष है, अनुप्रास है, कोपि नहीं। बताओ क्वेश्चन नंबर पांच। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स श्लेष है। जो श्लेष अलंकार है हमारा, ये उभयालंकार के अंतर्गत आता है। उभयालंकार मतलब शब्द एवं अर्थ दोनों का चमत्कार पाया जाता है। जैसे कि श्लेष अलंकार है, इसके साथ साथ में वक्रोक्ति अलंकार भी इसके अंतर्गत आ जाता है। वक्रोक्ति अलंकार भी इसमें आ जाता है ऐसे। ठीक है, आगे चलिए। अगला सवाल है वर्ण साम्यम अनुप्रास है लक्षणम केन उक्तम, लक्षण किसने कहा है? अब दोस्तों एक तो आपका ये सवाल है ही, इसके अलावा एक प्रश्न और आपको ध्यान में रख लेना है कि वर्ण साम्यम ऐसा किस अलंकार के लिए कहा गया है या किस अलंकार में होता है वर्णों की समानता, यह वर्ण साम्यम किस अलंकार में पाया जाता है? आपका उत्तर हो जाएगा अनुप्रास में। ये पंक्ति याद रहेगी तो आप ये भी कर सकते हो, वर्ण साम्यम अनुप्रास है, ऐसा आपको ध्यान रखना है। अनुप्रास का लक्षण वैसे आप ऐसे भी याद रख सकते हो, अनुप्रासः शब्द साम्यम वैषम्येपि स्वरस्य यत्।
ठीक है, ऐसे तो आप मतलब समझ गए। वर्णों की जहां समानता होती है वो अनुप्रास है। ऐसा लक्षण किसके द्वारा कहा गया है? मम्मटेन, वामनेन, विश्वनाथेन, भामहेन। किसने कहा है ये बताइए फटाफट आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा मम्मटेन। ये जो है ना मम्मट ने कहा है ऐसा, वर्ण साम्यम अनुप्रासः ऐसा मम्मट ने कहा है। ठीक है, और किसके बारे में कहा है? अनुप्रास अलंकार के बारे में। ठीक है, आगे चलें, चलिए आगे हमारा सात नंबर प्रश्न है, अनुप्रास है शब्द साम्यम। अब यहां पर खाली जगह दे दी, यानी कि यहां पर क्या आएगा ये आपको बताना है। अनुप्रास है शब्द साम्यम स्वरस्य यत। अब खाली जगह में आपको बताना है। देखिए, क्रमेण, वैषम्येपि, पृथगर्थायाः या व्यंजनेपि, क्या आएगा फटाफट बताइए। तो सिंपल है कि यदि आप इसका लक्षण आपको पता है, लक्षण यदि आप जानते हैं किसका, अनुप्रास का, तो आप फटाफट पकड़ लोगे यहाँ क्या आएगा। अभी मैंने लक्षण बोल के बताया था अनुप्रास का। अनुप्रास है शब्द साम्यम वैषम्येपि स्वरस्य यत्, ये इसका लक्षण है। तो क्या आया उसमें? वैषम्येपि स्वरस्य यत्, वैषम्येपि। अनुप्रास का मतलब होता है दोस्तों कि जब किसी पद में स्वर की विषमता होने पर भी व्यंजन वर्णों की समानता प्राप्त होती है, वहां अनुप्रास अलंकार होता है। स्वरों की विषमता हो लेकिन वहां पर व्यंजन वर्णों की समानता प्राप्त होती है। जैसे कि पल पल तरसते थे उस पल के लिए, पर वो पल आया भी तो कुछ पल के लिए, सोचा था उसे जिंदगी का हसीन पल बना लेंगे, पर वो पल रुका भी तो कुछ पल के लिए। इसमें देखो पल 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 पल, इसका मतलब है यहां पर अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि यहां व्यंजन वर्णों की समानता प्राप्त हो रही है, तो यहां अनुप्रास अलंकार हो गया। समझ गए बात को? जैसे और भी उदाहरण है बहुत सारे ऐसे। जिस डाली पर हमने नजर डाली, किसी कमबख्त ने वो डाली काट डाली। <laughs> चलो ऐसे और भी कई उदाहरण मिल जाएंगे आपको। चलिए, तो इस प्रकार अनुप्रास अलंकार आप समझ गए। ऐसे अनुप्रास का लक्षण याद कर लेंगे, उसके उदाहरण याद कर लेंगे आप। इसमें जो हमने बताए हैं वो मोस्ट उदाहरण ही बताए हैं हमने। आगे चलिए, अगला सवाल है आठ नंबर, अनुप्रासस्य कति भेदाः। ये भी बढ़िया सवाल है। अनुप्रास के कितने भेद हैं? हाँ, वैसे तो डिटेल से नहीं आएगा, लेकिन केवल संख्या पूछी जा सकती है कि कितने भेद होते हैं। तो आंसर देखेंगे चार, तीन, दो, पांच। बताओ, तो राइट आंसर हो जाएगा पांच, यानी कि पांच भेद होते हैं अनुप्रास के।
कौन से होते हैं? चलो नाम सुन लो। छेकानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, लाटानुप्रास, अंत्यानुप्रास। ये पांच प्रकार का अनुप्रास होता है दोस्तों। कितने? पांच प्रकार का अनुप्रास। चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल बहुत ही बढ़िया सवाल है दोस्तों। देखिए नौ नंबर का सवाल है हमारा, अनुप्रासस्य भेद है कह नास्ति। अनुप्रास का भेद कौन सा नहीं है? अभी अभी हमने आपको पांच नाम बताए थे, उन पांच नाम के अलावा जो है वही आंसर होगा। छेकानुप्रास है, लाटानुप्रास है, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, अंत्यानुप्रास, तुकानुप्रास, ये कोई भेद नहीं है। तो इसका मतलब राइट आंसर यही होगा। इसमें यही तो पूछा जा रहा है कि कौन सा भेद नहीं है, तो तुकानुप्रास कभी भी कोई भेद नहीं होता, तो इसका मतलब ये आपका आंसर हो जाएगा तुकानुप्रास है। और जो बाकी आप देख रहे हैं ये सब के सब अनुप्रास के भेद हैं, ये नाम आप याद रख सकते हैं। चलें आगे, चलिए दस नंबर सवाल है, ततो मृगेंद्रस्य मृगेंद्रगामी बदाय वध्यस्य शरम शरण्यः इत्यत्र क्या अलंकार है? कितना बढ़िया उदाहरण है भैया। कह रहे हैं कि यहां पर कौन सा अलंकार है, कौन सा अलंकार है बताइए। ततो मृगेंद्रस्य मृगेंद्रगामी बदाय वध्यस्य शरम शरण्यः, ऐसे अलंकार बताना है तो सिंपल है अलंकार इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? चलो ऑप्शन देखते हैं। उपमा, श्लेष, अनुप्रास, उत्प्रेक्षा। तो यहां पर दोस्तों हो जाएगा आपका कौन सा? अनुप्रास अलंकार। कौन सा हो जाएगा? अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। आप देखिए यहां पर व्यंजन वर्णों की बार बार आवृत्ति दिख रही होगी। व्यंजन वर्णों की जहां आवृत्ति होती है, जहां समानता दिखाई देती है, वहां पर अनुप्रास अलंकार आपको मानना होता है। देखो मृगेंद्रस्य मृगेंद्रगामी बधाय बध्यस्य शरम शरण्यः, यहाँ पर आपको आ, समानता दिख रही है व्यंजन वर्णों में, दिख रही है कि नहीं? तो इससे आप पता लगा सकते हो कि अनुप्रास अलंकार होगा। जैसे अभी हमने उदाहरण दिया था, पल पल तरसते थे उस पल के लिए, ऐसे ही आप एक श्लोक चलता विद्या नाम नरस्य रूपम अधिकम विद्या धनम गुप्त धनम, ऐसे जो आप में विद्या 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 शब्द बार बार आ रहा है तो उससे भी आप पता लगा सकते हो कि अनुप्रास अलंकार है। एक श्लोक है, एको देवः केशवो वा शिवो वा एकम मित्रम भूपतिर्वा यतिर्वा एको वाशा पत्तने वा पत वने वा एका नारी सुंदरी वा दरी वा। तो यहाँ पर भी आपका अनुप्रास अलंकार है, ऐसे आप पता लगा सकते हो। ठीक है, तो कुल मिला के यहाँ अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। ऐसे चलें आगे, चलिए आगे है एको देव है केशवो वा शिवो वा इत्यत्र के अलंकार है। अभी मैंने बोल भी दिया था, तो उपमा, अनुप्रास, वक्रोक्ति, यमक, तो सिंपल है, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी आ, समानता दिख रही है व्यंजन वर्णों की, जैसे कि एक देव है, केशव है, वा शिवो वा, दिख रही है कि नहीं, वा शिवो वा, केशवो वा, शिवो वा, तो यहाँ पर वर्णों की समानता है, व्यंजन वर्णों की समानता हमें चाहिए। लेकिन वहां पर यह भी कहा गया है कि स्वरों की विषमता होने पर, यानी स्वरों की विषमता रहे फिर भी ये काम हो सकता है। व्यंजन वर्णों की विषम समानता और स्वरों की विषमता होने पर भी अनुप्रास अलंकार होता है, ऐसा हमें समझना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारा बारह नंबर पे, सत्यर्थे पृथगर्थायाः स्वर व्यंजन संहते क्रमेण तेनैवावृत्तिर् विनिगद्यते, खाली स्थान में क्या आएगा। अब जो खाली स्थान दिया हुआ है दोस्तों, ये लक्षण वाला है। आपको यदि लक्षण पता है तो निश्चित रूप से आप फटाफट कर लोगे। ठीक है, बताइए क्या आएगा, उपमा, अनुप्रास है, रूपकम, यमकम, क्या आएगा, किस आपके अलंकार का लक्षण है ये, उसी से अंदाजा लगा सकते हो कौन से अलंकार का लक्षण है, उससे पता चल जाएगा। तो ये है दोस्तों आपका यमक। यमक हमारा जो अलंकार है उसका लक्षण है ये। तो कुल मिला के यहाँ खाली जगह में यमकम आ जाएगा। अब कैसे हो जाएगा, सत्यर्थे पृथगर्थायाः स्वर व्यंजन समहते क्रमेण तेनैवावृत्तिर् यमकम विनिगद्यते, ये इसका मतलब है। अर्थात ये हुआ दोस्तों इसका अर्थ कि जब किसी पद में किसी संपूर्ण शब्द की आवृत्ति होती है, पूरे शब्द की आवृत्ति होती है एवं उनका अलग अलग अर्थ प्रकट होता है, तब वहां पर क्या होता है, यमक अलंकार होता है। ऐसा इसका मतलब है जो अभी हमने बोला था। जैसे आपने देखा हो, कनक कनक ते सौगुणे मादकता अधिकाय नव पलाश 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 वनम। सजना है मुझे सजना के लिए, समझ गए बात को, सजना है मुझे सजना के लिए, मुझे सजना है सजना के लिए। तो यहाँ सजना शब्द दो बार आया है, लेकिन दोनों सजना का अर्थ अलग अलग है। एक सजना तो वो जो आप समझ रहे हैं और एक सजना वो जो सब लोग समझते ही हैं। मतलब समझ गए, सजना मतलब डेकोरेट होना, सा मतलब अपने मेकअप करना, पॉलिश इत्यादि करना, और एक सजना होता है अपना पिया, यानी अपना स्वामी, पति मान लो, ऐसे आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आप समझ गए कि यमक अलंकार कहाँ पर होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसका प्रसिद्ध उदाहरण है यमक का, जो कि मैंने तेरह नंबर के क्वेश्चन में लिखा है। नव पलाश पलाश वनम पुरः स्फुट पराग परागत पंकजम।
मृदुलतांत लतांतमलोकयत ससुरभीं सुरभीं सुमनोभरही। इसमें इत्यत्र के अलंकार है, यहाँ पर कौन सा अलंकार है तो डायरेक्ट बता दीजिए यमक अलंकार होगा, क्योंकि यहाँ पर दो दो शब्द आ रहे हैं, दो दो शब्दों के जोड़ा आपको दिख रहे हैं। पलाश पलाश स्फुट पराग परागतः पंकजम, दिख रहे हैं कि नहीं? तो हमने कहा ना अभी कि आपको दो शब्द लगातार दिखेंगे और वहां पर दोनों का अर्थ अलग अलग दिखेगा आपको, तो वही तो होता है आपका यमक अलंकार। जैसे हमने कहा कि सजना है मुझे सजना के लिए, इस तरह से, ठीक है, कनक कनक थे सौ गुने माधकता अधिका है, इस तरह। तो समझ गए आप कि वही आपका यमक अलंकार कहां पर होता है, ऐसे। चलें आगे, चलिए तेरह क्वेश्चन हमारे हो जाते हैं, यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चौदह। चलिए दोस्तों अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर का सवाल है, देखते हैं। माघे नैव च माघेन कंपः कस्य न जायते, माघे नैव च माघे न कंपः कस्य न जायते कस्य अलंकारस्य उदाहरणमस्ति। ये किस अलंकार का उदाहरण है, ऐसा यहाँ कहा जा रहा है। तो हमने कहा कि भाई जब दो शब्द आए आपके, ठीक है, दो शब्द जोड़े से आते हैं, अलग अलग अर्थ प्रतीत होता है, वहां पर हमारा यमक अलंकार हो जाता है। यमक का मतलब ही जोड़ा होता है, ठीक है, युगल जोड़ा। तो यहां पर आ रहा है माघेन एव च माघेन कंप है, माघेन आ रहा है और दूसरा माघेन आ रहा है, तो दो शब्द आ रहे हैं यहां पर, ठीक है। तो इससे अंदाजा लग जाएगा आपका क्या, इससे अंदाजा लग जाएगा कि यहाँ पर आपका यमक अलंकार है। ऑप्शन देखो मत देखो, डायरेक्ट लगा सकते हो, यहाँ आपका यमक अलंकार हो जाएगा। अभी अभी तो हमने आपसे कहा था कि दो शब्द आपको सेम दिखेंगे, जैसे कि नव पलाश पलाश वनम पुरः स्फुट पराग परागत पंकजम माघे नैव च माघे न कंप कस्य न जायते। इस तरह यहाँ भी हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। आगे चलिए, अगला सवाल है पंद्रह नंबर का, बहुत ही बढ़िया सवाल है, ये सवाल आया हुआ है। यमक शब्दस्य कह अर्थ भवति, यमक शब्द का क्या अर्थ होता है, यमक शब्द का। तो देखिए युगलम युग्मम वा समीपम वर्ण संघातम वर्ण विन्यास है, बताइए क्या अर्थ होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, यानी कि युगलम युग्मम वा, ये होता है यमक शब्द का अर्थ, यानी कि जोड़ा होता है, जिसको हम युगल भी कह सकते हैं और या फिर युग्म भी कह सकते हैं, ठीक है, ऐसे। अगला सवाल देखिए सोलह नंबर, पदैरनेकार्थाभिधाने श्लेष इष्यते। अब देखो ये जो लाइन है यहाँ पर स्टार्टिंग में खाली स्थान दिया हुआ है और आगे श्लेष इष्यते ऐसा लिखा हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि ये श्लेष अलंकार का लक्षण है जो कि अधूरा है। अब खाली स्थान में क्या आएगा ये आपको पूरा करना है। तो बताइए ऑप्शन में से छांटिए, श्लिष्ट ही, समीपहि वर्ण ही प्रकृति ही। बताइए क्या आएगा। लक्षण यदि पता है तो फटाफट कर ही लोगे। तो श्लेष का लक्षण होता है श्लिष्ट ही पदैरनेकार्था विधाने श्लेष इष्यते ही, तो यहां पर आ जाएगा श्लिष्ट ही, ऑप्शन नंबर एक नंबर का ऑप्शन सही है। श्लिष्ट ही पदैर अनेकार्था विधाने श्लेष इष्यते। यानी दोस्तों श्लेष अलंकार में क्या होता है, एक शब्द में मतलब एक से ज्यादा अर्थ निकलते हैं। जब किसी पद में प्रयुक्त किसी एक ही शब्द का अलग अलग मतलब संदर्भ के अनुसार अलग अलग अर्थ प्रकट होता है तो वहां पर श्लेष अलंकार होता है आपका। कौन सा अलंकार होता है? श्लेष अलंकार होता है। वहां एक शब्द है लेकिन अर्थ दो निकलेंगे, तो ये है आपका श्लेष अलंकार। अभी मैं बताऊंगा उदाहरण आपको किस तरह से होता है, वहां पर आप समझ जाओगे। ठीक है, क्लियर है। अब चलिए आगे देखते हैं। तो इसमें तो आपको पता चल गया अभी कौन सा अलंकार है, श्लिष्ट ही आ जाएगा और ये अलंकार हो जाएगा श्लेष। अब चलो अगला हमारा है सत्रह नंबर का, बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही मोस्ट है ये। उच्छलद भूरि कीलाल है शुशुभे वाहिनी पति ही, बहुत ही सुंदर उदाहरण है। कस्य उदाहरणमस्ति, यहां पर मतलब हुआ कि किस अलंकार का उदाहरण है, ऐसा यहां पूछा जा रहा है। तो देखिए ऑप्शन है उपमा, रूपकम, श्लेषः, विभावना। बताइए सत्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर फटाफट सोचिए। तो चलिए हम बता देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा श्लेष है। यानी जो आपने देखा है अभी उदाहरण, ये श्लेष का आपका उदाहरण है, श्लेष का। अब देखो थोड़ा सा मैं आपको हिंट में बता देता हूं। यहां लिखा है उच्छलद भूरी कीलाल है शुशुभे वाहिनी पति। यहां पर देखिए दोस्तों, यहां पर एक शब्द है कीलालय। देखो ये कीलालय जो शब्द है, इस कीलालय शब्द के दो अर्थ निकलेंगे। कितने अर्थ निकलेंगे? दो अर्थ। एक शब्द है यहां पर वाहिनीपति, इस वाहिनीपति शब्द के भी दो अर्थ हैं। कीलालय शब्द के दो अर्थ कैसे हुए? एक तो अर्थ होता है कीलालय का मतलब जल, दूसरा अर्थ होता है रक्त या खून। समझ गए बात को? कीलालय के दो अर्थ होते हैं, एक तो रक्त होता है, एक जल होता है। वाहिनीपति के दो अर्थ होते हैं। वाहिनीपति का मतलब एक तो समुद्र होता है, दूसरा सेनापति होता है। दो अर्थ निकल गए। अब इसको हम अलग अलग प्रसंग के हिसाब से कैसे प्रयोग में करते हैं, मैं वाक्य में प्रयोग करके बता रहा हूं, मतलब इस पूरी लाइन का अर्थ बता रहा हूं। इस लाइन का अर्थ है, अलग अलग अर्थों में दो बार अर्थ निकलेगा। यानी कह रहे हैं कि नदी में उछलते हुए अत्यधिक जल को देख करके समुद्र प्रसन्न हुआ। कौन प्रसन्न हुआ? समुद्र। जब वाहिनीपति का अर्थ समुद्र होगा तो इस तरह से अर्थ निकलेगा उसका, और यहां पर कीलालय का अर्थ जल निकलेगा, यानी नदी में उछलते हुए अत्यधिक, भूरी यानी अत्यधिक, उछलते हुए अत्यधिक जल को देख करके समुद्र प्रसन्न हुआ।
दूसरा युद्ध अर्थ निकलेगा, युद्ध भूमि में उछलते हुए अत्यधिक रक्त को देख करके सेनापति प्रसन्न हुआ। ये ऐसे इसके दो अर्थ निकलेंगे। तो बात आप समझ गए भाई, कीलालय के दो अर्थ निकले, इसी तरह से बाहिनीपति के दो अर्थ निकले। तो इस तरह का यदि कोई उदाहरण है तो आप समझ जाना कि यहाँ श्लेष अलंकार है। अब वैसे तो मान लो कोई पंक्ति आ गई जिसका अर्थ ही नहीं पता, तो वहां पर आपके लिए कठिन हो जाएगा अलंकार का पता लगाना। वैसे तो संभावना है कि जो हम बता रहे हैं इनमें से आ सकता है आपका, क्योंकि मोस्ट लाइन है सबकी सब ये, इनमें से आपकी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि जो आपकी किताबें चलती हैं आपकी ग्यारहवीं बारहवीं की, उन्हीं में मोस्टली आपको मिलेंगे। तो वहाँ से मैंने ये आ, मतलब एकत्रित किए हैं, तो मोस्ट हैं सारे के सारे, ऐसे समझ लो आप। आगे चलिए, अगला प्रश्न है 18 नंबर का, प्रतिकूलताम उपगते ही विदहु विफलत्वमेति बहु साधनता कस्य उदाहरणमस्ति। ये उदाहरण जो अभी आपने देखा है ये किस अलंकार का है, ऐसा यहाँ मतलब है। बात समझ गए? उदाहरण आपको समझ में आ गया। प्रतिकूलताम उपगते ही विदौ विफलत्वमिति बहु साधनता अवलंबनाय दिन भर्तुरभुन्य पतिशतः कर सहस्रमपि, ये पूरा श्लोक है इसका। तो कह रहे हैं कि किसका उदाहरण है ये? स्वभावोक्ति का, श्लेष है, अनुप्रास है, यमक है। बताओ किसका है, फटाफट बताइए। तो ये है दोस्तों श्लेष का। किसका है? श्लेष। कैसे है? यहां पर देखो एक शब्द है विधौ। ये जो विधौ शब्द है, इस विधौ शब्द के दो अर्थ निकल रहे हैं। तो श्लेष का मतलब होता है चिपकना, यानी कि इसमें दो अर्थ चिपके हुए हैं। कैसे? इसमें देखो एक शब्द है आपका विधु। क्या शब्द है? विधु, इस तरह से। अब देखो मैं आपको बताता हूं, यहां पर एक तो है विधु शब्द। इस विधु शब्द का जब रूप चलाओगे सप्तमी के एक वचन में, तो वहां पर बनेगा गुरु की तरह गुरु, तो यहां बनेगा विधौ, तो आपका विधौ बन जाएगा इस तरह से। तो एक जो विधौ है, ये विधौ आपका विधु शब्द से बना हुआ है एक तो। दूसरा है आपका विधि शब्द। विधि यानी भाग्य होता है, ठीक है, विधि यानी भाग्य होता है और विधु यानी चंद्रमा होता है। ऐसे दो अर्थ अलग अलग यहां पर निकल रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर दो अर्थ निकल रहे हैं, एक तो यहां पर विधि यानी आपका भाग्य होता है, दूसरा विधु का मतलब यहां पर चंद्रमा होता है। ऐसे समझ गए बात को। तो यहां पर इस लाइन का मैं अर्थ बता देता हूं। इस लाइन का मतलब है कि भाग्य जब प्रतिकूल हो जाए, यानी कि उल्टा हो जाए, तो बहु साधन संपन्न व्यक्ति भी विफल हो जाया करते हैं। जैसे गिरते हुए सूर्य को हजार किरणें भी सारा नहीं दे सकती हैं। जब सूर्य डूब रहा होता है, चाहे उसके हजार किरणें हैं उसके साथ में, लेकिन वो भी उसको डूबने से नहीं रोक सकती हैं। इसका मतलब है कि जब भाग्य विपरीत हो, उस समय कोई भी मतलब आदमी नीचे गिरने से, विफल होने से नहीं बच सकता, ऐसा इसका मतलब है।
क्लियर? आगे। तो चलिए दोस्तों, अगला सवाल है हमारा 19 नंबर। 19 नंबर का सवाल देखते हैं। सर्वस्वम हर सर्वस्व है इत्यत्र अलंकार क्या अस्ति, यानी कि यहाँ पर अलंकार आपको बताना है। लिखा हुआ है सर्वस्वम हर सर्वस्व, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन है श्लेष है, अनुप्रास है, रूपकम, यमकम। तो यहाँ पर दोस्तों उत्तर हो जाएगा श्लेष अलंकार। कौन सा है? श्लेष अलंकार। यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ है हर है। यहाँ पर जो हर है शब्द लिख रहा है इसके दो अर्थ हैं। आपने सुना होगा हर हर महादेव, इसका मतलब है एक हर का मतलब तो महादेव यानी शिव है। दूसरा आपका एक हिरी धातु होता है, हिरी धातु का मतलब हरण करना होता है। इसका रूप चलाओगे जब लोट लकार में तो आपके मध्यम पुरुष के एक वचन में रूप बनेगा हरे, ठीक है, हरे। इस, इसका मतलब है कि इसके दो अर्थ निकलेंगे। जब एक शब्द के दो अर्थ निकलते हैं तो वहां मतलब समझ जाना कि श्लेष अलंकार हो जाता है आपका, ठीक है, ऐसे आपको समझना है। चलें आगे, अगला सवाल है 20 नंबर का। खाली स्थान दिया हुआ है और लिखा हुआ है आगे सुंदरम साम्यम उपमेत विधीयते। कहने का मतलब ये है कि ये जो लाइन लिखी हुई है ये किसी आ, मतलब अलंकार का एक लक्षण है, तो आपको इसमें आधा अधूरा दिया हुआ है, आपको पूरा करना है। इसमें क्या आएगा खाली स्थान पर ये आपको बताना है। तो बताइए फटाफट, ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने चार ऑप्शन, इनमें से क्या राइट होगा आप बताइए फटाफट। देखिए ऑप्शन है प्रस्फुटम, सादृश्यम, अतिशयम, कोपि नहीं। बताओ क्या आंसर होगा 20 नंबर का। चलिए हम बता देते हैं आंसर, प्रस्फुटम होगा दोस्तों। प्रस्फुटम सुंदरम साम्यम उपमेत्य विधीयते, ये उपमा अलंकार का लक्षण है। किसका? उपमा अलंकार का लक्षण है, जो कि हमने यहाँ पर थोड़ा सा अधूरा करके लिखा था ऐसे। अब इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि जब किसी पद में किसी एक सामान्य पदार्थ को किसी प्रसिद्ध पदार्थ के समान मान लिया जाता है तो वहां उपमा अलंकार होता है। ऐसे आपको समझना होगा। यानी जब किसी एक सामान्य पदार्थ को, सामान्य पदार्थ का मतलब कोई व्यक्ति हो सकता है, हम आप कोई भी हो सकता है, और एक प्रसिद्ध पदार्थ होता है, जब प्रसिद्ध पदार्थ के समान उसको मान लिया जाता है तो वहां पर उपमा अलंकार होता है। मतलब तुलना होती है, तुलना। जैसे हमने कहा कि राम गाय के समान है, अब राम गाय के समान है तो यहां पर आपका उपमा अलंकार हो गया ऐसे, ठीक है। सीता का मुख चांद के समान है तो यहाँ उपमा अलंकार हो गया इस तरीका से। तो यहाँ पर आपको लिखना होगा प्रस्फुटम सुंदरम साम्यम उपमेत्य विधीयते। चलें आगे, चलिए अगला है उपमायाः अवयवानि कति सन्ति। अब उपमा के अवयव कितने होते हैं ये सवाल है। ऑप्शन है चार, पाँच, तीन, दो। बताओ फटाफट आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, यानी कि चार होते हैं। उपमा के अवयव चार होते हैं फ्रेंड्स। कितने अवयव होते हैं? चार अवयव होते हैं। अब कौन कौन से हैं? अगले सवाल में यही पूछा जा रहा है। एक उपमेय होता है, उपमान होता है, साधारण धर्म होता है और वाचक शब्द होता है। ये चार हमारे क्या होते हैं? अवयव होते हैं। अगले सवाल में इसी तरह का एक सवाल है क्या है उपमायाः अंग है नास्ति, उपमा का अंग कौन सा नहीं है? ठीक, उपमेय उपमान, साधारण धर्म है, वाचक शब्द है, सादृश्यता, बताओ कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर सिंपल है कि अभी हमने आपको चार बताए थे, उसमें सादृश्यता का नाम कहीं नहीं था, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन नहीं है, सादृश्यता नहीं है। उपमेय उपमान होता है, साधारण धर्म होता है, वाचक शब्द होता है, ये चार अवयव होते हैं, इनको हम अंग भी मान सकते हैं कि चार अंग होते हैं उसके। ठीक है, इस तरीका से उपमेय उपमान आप जानते हैं, साधारण धर्म जानते हैं और वाचक शब्द जानते हैं, जो उसको बताने वाला होता है वो वाचक शब्द होता है। अब चलो आगे चलिए फ्रेंड्स, अगला हमारा सवाल है तेईस नंबर सवाल को पढ़ते हैं। हंसीव कृष्ण ते कीर्ति ही स्वर गंगा गंगामवगाहते ही अलंकार है के, यानी कि यहाँ पर कौन सा अलंकार है? श्लेष है, रूपकम, उपमा, अनुप्रासः। बताइए इसमें आपको अलंकार का नाम बताना है कि यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा। बात समझ रहे हैं कि नहीं आप? यहाँ जो लिखा हुआ वो तो आपको समझ में आ ही गया होगा। हंसीव कृष्ण ते कीर्ति स्वर गंगा गंगा अवगाहते, इसका अर्थ है इस लाइन का कि हे कृष्ण, तुम्हारी जो कीर्ति है वो हंसनी के समान आकाश गंगा में अवगाहन कर रही है। आकाश गंगा में क्या अवगाहन कर रही है, ऐसे इसका अर्थ है। की तरह आ रहा है, उपमा जहां हो रही है, तुलना जहां हो रही है, समझ जाना उपमा अलंकार होगा। तो यहां पर होगा उपमा अलंकार। तो तेईस नंबर जो हमारा सवाल है इसमें हो जाएगा उपमा अलंकार। कौन सा हो जाएगा? उपमा अलंकार। क्लियर है? ऐसे ये मोस्ट उदाहरण है सारे के सारे। आगे चलिए, अब चलिए दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है 24 नंबर का। 24 नंबर सवाल को पढ़ते हैं और उसका आंसर ढूंढते हैं। देखिए सवाल है आपका, स्नपयति हृदयेशम स्नेह निस्यंदिनी ते धवल वहल मुग्धा दुग्ध कुल्लेव दृष्टि ही। ठीक है, कह रहे हैं कि कस्य अलंकारस्य उदाहरणमस्ति, ये जो उदाहरण है ये किस अलंकार का उदाहरण है? ठीक है, अनुप्रास है, उपमा, स्वभावोक्ति और रूपकम। बताओ फटाफट आंसर क्या होगा इसका, बताइए। तो इसका आंसर हम बता देते हैं, इसका आंसर होगा उपमा, यानी कि बे ऑप्शन आपका सही होगा। यहां पर दोस्तों आपका उपमा अलंकार है। उपमा में हमने कहा कि तुलना की जाती है, अब देखो इसमें उपमा में आपको इव शब्द दिखता है, इव। अब वैसे इव आपको उत्प्रेक्षा में भी दिखता है, ठीक है, उत्प्रेक्षा के अंदर भी दिखेगा, लेकिन उत्प्रेक्षा में जो इव दिखेगा वो सामान्यतः आपको धातु के साथ में दिखेगा, जैसे लिम्पति व तमोंगानि वर्षति वांजनम नवह, इस तरह से। और यहाँ जो दिखेगा वो आपको शब्द के साथ दिखेगा। ये एक सामान्य नियम है, कोई मतलब ऐसा नहीं कि ये आ, मतलब परमानेंट कोई नियम है, ये नियम 99% काम करता है। तो इव यहाँ दिख रहा है कुल्येव दृष्टि ही, कुल्येव दृष्टि ही, समझ रहे हैं, कुल्या एव, कुल्या इव दृष्टि, कुल्येव दृष्टि हो गया। तो इस तरह से इव दिख रहा है तो इससे थोड़ा सा अंदाजा लग जाता है कि उपमा होगा। अब अर्थ से तो पूरा ही पता लग जाएगा। अब मैं इसका अर्थ निकालता हूं कि अर्थ क्या निकलेगा। स्नपयति हृदयेशम, हृदयेशम यानी भगवान राम के लिए आया है। कह रहे हैं कि धवल तथा अति सरल स्नेह को प्रभावित करने वाली तुम्हारी दृष्टि, धवल और अति स्नेह को प्रभावित करने वाली तुम्हारी दृष्टि दूध की धारा के समान हृदयेश राम को स्नान करा रही है। हृदयेश राम को स्नान करा रही है। क्या करा रही है भाई? स्नान करा रही है। ऐसा यहां मतलब हुआ। बात समझे कि नहीं? इस तरीका से हम यदि देखें तो निश्चित रूप से आप कर सकोगे। आगे चलिए, अगला है तस्याः मुखम कमलम इव सुंदरम अस्ति, अस्मिन् उपमायाः उदाहरणे उपमेयः पदम किमस्ति। यह कह रहे हैं कि तस्याः मुख, उसका मुख कमल की तरह सुंदर है, तो निश्चित है कि यहां पर आपका उपमा अलंकार तो होगा ही, ठीक है। तो यहां ये कह रहे हैं कि उपमायाः उदाहरणे, इस उदाहरण उपमा के उदाहरण में उपमेय पद क्या है? उपमेय पद, तो उपमेय पद ढूंढिए फटाफट। इसमें मुखम, इब, कमलम, सुंदरम, तो राइट आंसर होगा मुखम, यानी उपमेय पद है मुख। उपमेय पद वो होता है जिसकी तुलना की जा रही है किसी चीज के साथ में, ठीक है, उपमेय पद तो आपका मुख हो जाएगा, यानी उसका मुख कमल की तरह सुंदर है। समझ गए? आगे चलिए, अगला है हमारा 26 नंबर पे, महामनस्वी जयसिंह देव है विश्व प्रसिद्धश्च महाप्रतापी यो राजपुत्रेषु नरस्वरेषु बभौ विवस्वानिवखेचरेषु। यहां आ गया विवस्वान इव, इव आ गया ना, तो इव से अंदाजा लगा लो आप, तो सीधा सीधा मोटा मोटा यहां पर उपमा अलंकार हो जाएगा। कौन सा अलंकार हो जाएगा? उपमा अलंकार, ठीक है। इस तरह से बात पकड़ सकते हो आप। अब चलो अगला सवाल देखते हैं। चलिए दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं हमारा। देखिए अगला सवाल है, सवाल को पढ़ते हैं। यत्र उपमानस्य आरोपणम उपमेये भवति तत्र कः अलंकारः कथ्यते। देखो कितना बढ़िया ये सवाल है आपका। कह रहे हैं कि यत्र यानी जहां पर उपमानस्य आरोपणम, उपमान का आरोप उपमेय पर होता है, वहां पर कौन सा अलंकार होता है, कौन सा अलंकार होता है, बताइए फटाफट बताइए दोस्तों।
ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है आपका रूपक, विभावना, निदर्शन, विशेषोक्ति। बताओ कौन सा होगा? तो देखो, आरोप की जो बात होती है वो कहाँ होती है? वो होती है रूपक अलंकार में दोस्तों। कहाँ पर होती है? रूपक अलंकार में। आपको लक्षण याद होने चाहिए, लक्षण याद रहेंगे तो उससे अंदाजा लग जाएगा। तो यहाँ पर आपका रूपक अलंकार हो जाएगा। रूपक अलंकार का लक्षण है तद्रूपकमभेदो यह उपमानोपमेययोः। इसका मतलब है दोस्तों कि जब किसी पद में उपमेय एवं उपमान का अभेद आरोप कर दिया जाता है तो वहां पर आपका रूपक अलंकार होता है। अभेद आरोप का मतलब उस पर वास्तव में होता नहीं है, उस पर आरोप किया जाता है। जैसे मान लो आपने रामलीला में कभी राम रावण को देखा होगा, अब वो व्यक्ति वास्तव में रावण तो नहीं है, लेकिन उस पर रावण का जो रूप है उसको आरोपित कर दिया। रात्रि को रावण रहता है, दिन में घूम रहा है बाजार में, आराम से साइकिल से जा रहा है, नाश्ता कचौरी खा रहा है। लोग कह रहे हैं ओ रावण आ गया, रावण आ गया, क्योंकि उस पर रावण का रूप आरोपित हो गया है। ऐसे तो इस तरीका से आप वहां समझ सकते हैं कि रूपक अलंकार होता है। ठीक है, ऐसे चलें आगे। चलिए 28 नंबर है, इसी का उदाहरण है। संसार विष वृक्षस्य द्वे एव रसवत् फले काव्यामृत रसस्वादे संगमे सज्जनैः सह इत्यत्र के अलंकारे अस्ति। यहाँ पर कौन सा अलंकार है? बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण है और बहुत ही मोस्ट उदाहरण है ये। ठीक है, संसार विष वृक्ष से द्वे एव रसवत् फले काव्यामृत रसस्वादः संगमैः सज्जनैः सह। यानी कह रहे हैं कि संसार रूपी विष वृक्ष के दो ही रस वाले फल हैं। हमारा जो संसार रूपी विष वृक्ष है, अब देखो यहां पर संसार विष वृक्ष तो नहीं हो सकता, तो यहां पर क्या किया है भाई, आरोप कर दिया कि संसार विष वृक्ष के समान है जिसमें केवल दो ही रस वाले फल हैं, एक तो काव्य रूपी अमृत का रसस्वाद करना और दूसरा सज्जनों की संगति करना। ये इसका अर्थ है दोस्तों। अब अर्थ क्लियर हुआ तो सब कुछ स्पष्ट हो जाता है। अब देखिए किसका उदाहरण है ये, बताइए तो फटाफट समझ में आ गया होगा। ये है रूपक का। किसका है? रूपक का। क्लियर? चलो आगे चलिए दोस्तों, आगे चलते हैं। आज के इस मतलब हमारे इस टेस्ट पेपर के हिसाब से हमारा सेकंड लास्ट रहेगा 29 नंबर का। सवाल को पढ़ते हैं। साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशुपोच्छ विषाणहीन है, तृणं निखादन्नपि जीवमान है तद्भाग देहं परमं पशूनाम। देखिए के अलंकार है, यहाँ पर कौन सा अलंकार है ये आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही प्रसिद्ध है, ये भी मोस्ट उदाहरण है दोस्तों। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका रूपक, क्योंकि यहां भी आरोप किया जा रहा है साहित्य संगीत कला विहीन, जो साहित्य संगीत और कला से विहीन है वो साक्षात पशुपुच्छ विषाणहीना, वो साक्षात उस पशु के समान है जो पुच्छ से विषाणहीन है, यानी कि जो सींग और पूंछ से हीन है उस पशु की तरह है वो।
तृणम ने खादन्नपि जीवमाना तद भागधेयम परमं पशूनाम। इसका मतलब है यहाँ पर भी आरोप किया जा रहा है दोस्तों, इसका मतलब यहाँ आरोप हो रहा है, तो आरोप हो रहा है तो निश्चित रूप से रूपक अलंकार हो जाएगा ऐसे। अब लास्ट है हमारा तीस नंबर का, मन्य शंके ध्रुवम प्रायः नूनमित्येवमादिभिः इत्यादयः बोधक शब्दाः कस्यलंकारस्य सन्ति। ये बोधक शब्द हैं, यानी कि बताने वाले शब्द हैं, ये किस अलंकार के हैं? विभावना, उत्प्रेक्षा, रूपक, उपमा। बताइए फटाफट किसके हैं ये? तो इसका राइट आंसर है उत्प्रेक्षा, क्योंकि ये सब उत्प्रेक्षा अलंकार में आते हैं। किसमें आते हैं? उत्प्रेक्षा अलंकार में। उत्प्रेक्षा अलंकार में क्या होता है? संभावना मतोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य समेन यत्। संभावना होती है, संभावना मानो कि ऐसा लग रहा है कि अंधकार अंगों को लीप सा रहा है, मानो कि ऐसा लग रहा है कि काजल की वर्षा हो रही है। तो इस तरीका का जो हम बोलते हैं ना, तो वहां संभावना प्रकट होती है, और जहां संभावना रहती है वहां पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। क्लियर है दोस्तों? हमने उत्प्रेक्षा का एक मोस्ट उदाहरण बताया था, मैं एक बार बोल के बता रहा हूं। उदाहरण है आपका लिम्पति तमोंगानी वर्षति वांजनम नवह असत पुरुष सेवैव दृष्टिर्विफलताम गता। तो आज के हमारे जो आ, मतलब मॉडल पेपर के हिसाब से जो 30 क्वेश्चन हम सॉल्व करवा रहे थे, तो उसमें 30 प्रश्न हमारे हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो बोधक शब्द हैं, जैसे मन्ने, माना, शंके, शंका होती है, ध्रुवम, प्रायः, नूनम, ये जो शब्द हैं आपके, ये यदि किसी उदाहरण में मिल जाते हैं तो इससे आप अंदाजा लगा लेना कि उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, इतना आप पता कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो इस तरीका से हमने यहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको 30 उदाहरण यहाँ पर बताए व्याख्या सहित विश्लेषण करके, और हमें उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आपके लिए लाभकारी होगा। तो जो हमारे विद्यार्थी REET वाले या फिर सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी काम आ सकता है ये। और REET में जो लेवल सेकंड या फर्स्ट दोनों के लिए है, लेकिन भाषा सेकंड यदि है आपके पास तो आपको ये निश्चित रूप से समझना चाहिए। यहाँ से एक दो सवाल आपके जरूर बनेंगे दोस्तों। ठीक है, तो ये वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर बताना कमेंट करके, आपको समझ में आया कि नहीं आया ये भी बताना, और आपका स्कोर कितना बन रहा है यदि आपने पूरा वीडियो देखा है तो वो भी आप ज़रूर बताना दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो, क्योंकि इस पे हम आपको इतने उपयोगी वीडियो बना रहे हैं, आपके लिए लाभदायक वीडियो यहाँ पर हम लेकर आ रहे हैं, आपके लिए इतनी मेहनत आपको हम कर रहे हैं, एक छोटा सा काम तो आप कर ही सकते हो दोस्तों। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय संस्कृतम, धन्यवाद है।